अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे इस email address पर mail कर सकते हैं यह मेरा Instagram link है और यह मेरे Telegram channel का link दिया गया है इस Telegram channel पर आपको मेरे सभी lectures की PDF मिल जाएंगी जिनको आप revision purpose के लिए download कर सकते हैं और revise कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि class 6 से लिए class 12 science NCRT series को देखना तो उसके link भी आपको इसी Telegram channel पर मिल जाएंगे इस set का सवाल number first question आपके सामने screen पर आपको दिखाई दे रहा है इस सवाल में आपसे पूछा जा रहा है कि which of the following indicators for identifying acid and base acid और base को identify करने के लिए कुछ indicators दिये गए हैं कुछ ऐसे chemicals होते हैं naturally भी और artificially भी उनको create करते हैं जिसकी विज़े से जिसको यूज करके हम पता लगा सकते हैं कि कोई एक सबस्टन्स acid है या बेस है तो इसमें चार चीज़े दी गए है टॉमरीक दिया गया है चाइन रोज दिया गया है और फिनॉल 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 थेलिन दिया गया है इसमें से पूछा आप से जा रहा है कि कौन सा इसमें से natural indicator है आप इसको जहां से देखिए सवाल को यह एंचियोटी का क्वेशन है इसमें से कौन सा नैचुली अप्रिंग है सारे के सारे अगर आपको पड़के अगर जिसने भी मेरी साइन ऐसे पड़ी है उसको समझ में आ गया होगा किसके सब इंडिकेटर है तो इसमें से नेचरल इंडिकेटर है तो मश्या आपको पता है आपको लितमस और और फिनॉल तैलीन में confusion हो सकता है तो 1 or 2 तो पका आएगा तो 1 or 2, 3 के साथ या 1 or 2, 3 or 4 के साथ तो this could be one of the possible answers तो अगर आपको ये chapter याद है तो आपको समझ में आएगा जो phenol thalin जो है वो एक artificial है chemical जिसको हमने create किया है जिसको हम use करते हैं तो इसका जवाग हो गया 1, 2 and 3 आप इसे solution वाले page से आप पढ़ सकते हैं कि acid और base जो indicators है वो किस तरीके से काम करते हैं वो pH indicators होते हैं वो ये पता लगाते हैं कि कौन सा substance है किसकी pH 7 से जादा है किसकी pH 7 से कम है अगर 7 से कम है तो वो acid है अगर 7 से जादा है तो वो base है ये बात हम जानते हैं अच्छे तरीके से हमने ये देखा था कि कुछ chemical substance होते है जो nature हम हम को देती है कुछ chemical substance होते है phenol kthelin जो है ये एक indicator है जिसमें chemical को अगर हम use करते हैं तो depending on whether it meets an acid or base ये उसका जो color है purple it turns purple if meet basic and it turns it is colorless if it is meet acid अगर acid में जाएगा तो colorless रहेगा और अगर base में जाएगा तो purple color का हो जाएगा और एक चीज जो है इस वाले चार्ट से आप ये जुरूर पढ़ लो कि ये कौन-कौन से synthetic indicators हो सकते हैं thymol हो सकता है, methyl orange हो सकता है ये सारे के सारे कौन से हैं synthetic indicators है, natural indicators कौन-कौन से हैं जिसके अंदर आएगा लित्मस, turmeric, beetroot, red cabbage और चाइना रोस, ये सारे के सारे naturally आपको मिधिखर मिलते हैं मैंने आपको एक बात बताया था जब हमने ये chapter पढ़ा था, तो लित्मस test हो करते हैं, लित्मस test किया, अगर वो blue हो रहा है blue है, तो base है B for blue, B for base तो basic अगर होगा, तो लित्मस जो है, वो कैसे turn हो जाएगा red से blue turn हो जाएगा, right उसका opposite वाला, ऐसे डोगा तो ये चीज है, ये आप इसको revise कर लीजे अगला सवाल जो है, आपकी screen पर आपको दिखाई दे रहा है, वो HCS exam 2021 में पूछा गया है, latest question इसमें आप से पूछा गया था which of the following does not involve total internal reflection, अब आपको पहले तो ये पता होना चाहिए भी total internal reflection होता क्या है, right, इसमें phenomena's दिये गए है, mirage kaleidoscope diamond sparkle and transition of lights in optical fiber, ये आपको 4 options दिये गए है, अगर आपने NCRT का chapter follow किया था, तो उसमें हमने काफी अच्छे से discuss किया था, कि total internal reflection क्या होता है total internal reflection का मतलब होता है, कि अगर कोई beam आ रही है, वो क्या होगी वो bend हो जाएगी, किस वज़े से क्योंकि medium change हो गया, dancer हो medium, या medium rarer हो गया, rarer और denser कैसे होता है, अगर वो temperature भी उसको denser rarer कर सकता है, कोई एक medium होता है, उसके अंदर होता क्या, उसके अंदर particles होते हैं, अलग-अलग molecules होते हैं अगर वो molecules दूर-दूर चले जाएगे तो वो rare हो जाएगा, और भी जादा thin medium बन जाएगा, अगर वो molecules पास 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 आ जाएगे तो gas से liquid बन जाता है liquid से solid बन जाता है, यही हमने पढ़ा था तो इसी तरीके से depend करता है कि कौन सा medium है तो उसके हिसाब से जो light की ray होती है, वो bend हो जाती है medium जैसे जैसे change होता है, तो इसका answer है, आप देख सकते हैं जो हम मिराज वाला फिनॉमेना देखते थे तो इसमें क्या होता था जो light आ रही है, light band हो गई क्यों हो गई band, क्योंकि नीचे जैसे eye light, गर्मी के time में तो क्योंकि यह medium change हो गया rare हो गया medium, तो यह band हो गई तो यह जो कैसे हो रहा है यह total internal reflection की वज़े से हो रहा है secondly हमने देखा था diamonds की के समें हमने देखा था, total internal reflection होता है, और optical fiber के कीस में भी overall internal reflection होता है यह uneüh, तकराख इदर मुड़ गई इधर मुड़ गई इधर मुड़ गई तो इस तरीके से total internal reflection था है अब kleidoscope में क्या हो रहा है kleidoscope जो होता है ये देखिए ये वाला इसमें क्या हो रहा है इसके अंदर multiple reflection होता है total internal reflection नहीं होता इसके अंदर multiple एक beam जो है वो तकरा के दूसरे mirror के साथ जाके टकरा जाती है the mirrors reflect the image of object inside creating a symmetrical pattern light travels in a straight line when light bumps into something it changes the direction if the light bumps into something shiny it reflect back in the direction it come close and closer to the mirror together तो ये क्या फेनोमेना है ये multiple reflection का फेनोमेना है total internal reflection के लिए mirage और optical fiber और diamond ये सब हमने example में पड़ा था इसके अंदर आप पूरा देख सकते हैं जैसे जैसे जो मिराज कभ होता है जब day time में होता है जब temperature of the earth's surface increase हो जाता है hot day में इसकी वज़े से क्या होता है surrounding air जो है but the air present in the atmosphere will be cooler उपर जोगी cool होगी नीचे जोगी गरम होगी इसकी वज़े से total internal reflection हो जाएगा अगला सवाल जो आपको screen पे दिखाई दे रहा है सवाल नंबर 3 इसमें आप से पूछा जा रहा है इसके अंदर कुछ conditions दी गई है और यहां पे दिया गया उसका neutralizing agent अभी तक के सारे question NCRT से ही आ रहे हैं यह भी NCRT का question है अगर आपको indigestion हो जाता है तो neutralizing agent कौन है milk of magnesia दिया हुआ है ant bite चिटी काटती है तो कौन है neutralize करने के लिए आपको क्या करना है तो quick lime आप डालते हैं यह तीनों चीजे इसके अंदर दी गई है आप से पूछा गया है इस correctly match कौन सा है तो NCRT का सवाल सीधा NCRT में हमने पढ़ा था examples में अगर acidic soil होगी तो हम उसमे quick lime add करेंगे अगर चीटी काटती है तो हम waking soda का use करेंगे indigestion होता है तो milk of magnesium milk of magnesium इसका common नाम है milk of magnesium में क्या होता है milk of magnesium होता है which contains magnesium hydroxide जो आपकी digene वाली जो दवाई आती है जिसको आप खाते हैं पीते हैं स्वावी जब आपको indigestion हो जाता है उसके अंदर milk of magnesium होता है magnesium hydroxide तो इसको हम कब यूज करते हैं, इसको हम स्टमक के अंदर, अगर हाइड्रो क्लोरिक एसेड जो है, वो जादा बढ़ गया है, जो डाइजेस्ट करता है, बढ़ तू मच जो होगा, वो हमारे लिए नुकसान करेगा, तो हम क्या करेंगे, मिल्क ओफ मेंगे डालेंगे, विच को बेक कर रहे हैं, उसका हम यूज करेंगे, या फिर हम क्यालमाइन जोलिशन का भी यूज कर सकते हैं, सिमिलर्ली सॉइल, अगर हमारी मिट्टी कराब हो गई है, तो हम उसके अंदर, क्या डालेंगे, क्विक लाइं, कैल्शियम औकसाइड, यह हम बहुत कॉमनली यूज क properties decreases across the periodic table, NCRT का question है, जब मैंने आपको NCRT पढ़ाई थी, तो मैंने आपको एक चार्ट बना के दिया था, NCRT का ही चार्ट था, वो मैंने आपको दिखाया था और समझाया था, तो जो periodic table है, जब हम left से right जाते हैं, तो क्या character increase होता है, और top से bottom जाते हैं, तो क्या character increase होता है, इसमें चार character's दिये गए है, ionizing energy, electron affinity, electron negativity और atomic radius, अब ये सवाल कौन सॉल करेगा, ये सवाल सिर्फ और सिर्फ वो इनसान सॉल करेगा, जिसने actually chemistry का NCRT पढ़ा है, जिसको ये बात पता है, मैंने आपको ये बताया था, इस का answer atomic radius है, तो मैंने आपको ये बताया था, यही वा तो क्या होगा, atomic radius increase होगी, क्योंकि इनका number बढ़ता जा रहा है, ये तो साफसी बात है, atomic radius ऐसे increase हो रही है, पहले छोटा था hydrogen, जिसके अंदर एक ही shell थी, जो lithium आएगा, उसके अंदर दो shells आजाएंगी, फिर तीन shells आएंगी, फिर चार shells आएंगी, तो इसलिए atomic radius increase हो रही ह तो इदर decrease हो रही है, लेफ्ट से राइट की तरफ जा रहे हैं, तो atomic radius decrease हो रही है, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जो number of electrons outermost shell में present होते हैं, माल लीजेगर outermost shell में एक electron present है, तो क्या होगा, वो tend to lose that electron, वो उसको बोले का छोड़ दो, लेकिन अगर 7 electrons present हैं, तो वो क्या करे जो atom है, वो चाहेगा कि उसको एक और electron मिल जाए, यही हमने basic सा concept पढ़ा था, तो इदर से इदर जाते हैं, तो atomic radius जो है, decrease होगी, तो यही सवाल में पूछा गया था, but again I will say, यह सवाल सिर्फ वो ही लोग solve कर पाएंगे, जिन्होंने इस chapter को सच में पढ़ा है, रटने से य यह सवाल solve नहीं होगा, इस वाले में आप पूरा पढ़ सकते हैं कि atomic radius क्या है, ionization, ionization, enthalpy या energy क्या होती है, electron gain क्या है, यह मैंने अपने कुछ, class 11 में भी पढ़ाया और आपको छोटी class में भी पढ़ाया था, chemistry में, अगला सवाल है जो आपकी screen पर वो है, which of the following is not a chemical change, chemical change कौन सा नहीं है, यह पूछा जा रहा है, तो दो तरीके के changes होते हैं nature में अगर हम बात करेंगे, कौन-कौन से, physical change होता है और chemical change होता है, यह NCRT का question है, बहुत ही important question topic, इसमें से सवाल बनते हैं, असान सवाल, chemical change के बारे में हम जानते थे, वो change है, जो की reverse नहीं हो पाएगा, अब आप देखिए, fermentation of grape, क्या यह chemical change है, क्या आप एक बार ferment हुए grapes को, जिसको आपने सडा दिया, फर्मेंट कर दिया, वापस reverse grapes में convert कर सकते हो, नहीं कर सकते है, chemical change है, explosion of firework, आपने पटाके ते वो जला दिये, क्या आप उसको वापस पटाका बना सकते हो, नहीं, crystallization and digestion, digestion जो आ आपने चीनी में, पानी में चीनी गोली थी, गरम-गरम करकर के उसको चीनी को आपने चाचनी बना के और गाड़ा करोगे तो शुगर बन जाएगी दुबारा से, similarly शुगर बन गई, फिर उसमें पानी डालोगे, फिर से चाचनी बन जाएगी, तो crystallization जो है, वो क्या है, crystallization is a physical change, बाकी सब chemical change है, असान सवाल था, NCRT से, इसमें आप पूरा explanation पर सकते, physical change और chemical change में क्या-क्या फरक है, ये बहुत असान टापिक है, और ये favorite topic भी है, examiner's का, पूछे जाते हैं इस से सवाल, तो crystallization कैसे की जाती है, ये आपको पता है, NCRT में हमने पढ़ा था, सवाल 6 जो आपको screen पर दिखाई दे रहा है, वो है, कौन सा जो substance है, which of the following substance do silver article reacts with, silver article कौन से substance से react करता है, that makes silver article black, ये इसमें पूछा गया था, कि आपने देखा, कि जब आप कोई चांदी की चीज़ को बाहर रख देते हैं, तो कभी-कभी क्या होती है, वो काली पढ़ जाती है, ह कुछ-कुछ जगहों पर नहीं पढ़ेगी, कुछ जगहों पर हमेशा पढ़ेगी, हो सकता है, जिस जगह पर आप रहते हो, हमेशा हमाँ पर काली पढ़ रही है, क्योंकि वहां की हवा में कुछ न कुछ और substance है, oxygen, carbon dioxide, इसके सिवा, तो ये UPSC के CDS exam में पूछा गया, 2021 मे NCRT again, NCRT से question है ये, तो कौन सा ऐसा substance है, क्या वो, oxygen है, नहीं, oxygen होता तो सब जगह होता, carbon dioxide है, नहीं, ये भी नहीं होता, तो दो में से हो सकता है, sulfur हो सकता है, या तो phosphorus हो सकता है, अब आपको ये देखना है कि sulfur और phosphorus में से कौन सा है, तो अब जिस किसी में NCRT पढ़ी होग तो उसकी tarnishing हो जाएगी, जो चमच है, वो काला पढ़ जाएगा, या जूलरी आपकी काली पढ़ जाएगी, कैसे हो रहा है, ये chemical reaction है, classified as an oxidation reaction है, with sulfur, तब ही हो रही है ये, जब sulfur के साथ oxidize हो रहा है, अगर सिर्फ हवा के अंदर sulfur नहीं है, वहाँ पे रखी हुए जान्दी तो वो काली नहीं पढ़ती है, ये आपको समझना पढ़ेगा, बहुत सारे लोगों ने इस सवाल को पका गलत किया होगा, उन्होंने सीधा oxygen मारा होगा इसको, ठीक है, ऐसा नहीं है लेकिन, तो क्या हो रहा है, जब भी किसी भी substance में, air में, pollutant की तरह कौन प्रेजन है, sulfur, hydrogen sulfide पीछ में प्रेजन है, चांदी, hydrogen sulfide प्लस oxygen की reaction होगी, AG2S, ये होता है, टानिश, इससे हमें काला दिखाई देता है, अगें, NCRT का सवाल, अगला सवाल है, आपके सामने सवाल नमबर 7, जिसमें आप से पूछा जा रहा है, आप से दो statement दी गई है, आप से पूछा जा है, कौन सी correct है, अब ये वैसे तो, जोगरफी का सवाल है, बट ठीक है कि इसमें साइंटिफिक फेनोमेना भी involved है, तो इसको हमने इसको यहां पे इंकलोड कर लिया, इसमें पूछा गया है, जो एवरेज अट्मॉस्फफरीक पैटन है, जो रिकॉर्ड किया जा रहा है, ओ इसको कहते है हम क्लाइमेट, यह इसमें बोला गया है, दो स्टेट्मेंट, इसमें दिये गया है, एन्सी अर्ट के यह नो स्टेट्मेंट, समझाया भी है, मतलब बाकी हम जब एन्सी अर्टी पढ़ेंगे, जोगरफी कितब भी हम पढ़ेंगे इसके बारे में, तो यह जो statement है इसमें से कौन सी correct आप कुछ लोगों को ये confusion होगा आपको लगे का दोनों statement correct है बोट वन यर्ट बट ऐसा नहीं है दोनों को statement को उलटा दिया गया है यह उलटा कर दिया कि दो गलत है जो average condition होती है उसको हम climate कहते है जो day-to-day phenomenon होता है तो एक चीज़ आप समझ लीजी सवाल को देखके कि जो एक्जाम जो एक्जामिनर्स होते हैं उनका ये फेवरेट तरीका होता है question set करने का दो स्टेटमेंट देंगे तो हमेशन उसको पलटा देते हैं mostly most of the time में एक तरीके का hack भी है आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जो बताएंगे कि हाव तो स्कोर मैक्सिमम माक उसमें आपको एक बताता जाता जाता है जिसमें बोला जाता है कि जेनरली मतला हंड़ेट परसंट के सिस्की बात नहीं कर रहे हैं अगर मुझे पर सेट करना है तो मै आप एक चांस लेते हैं तो इसमें वेदर और क्लाइमेट का डिफरेंस समझाया गया है you can read from this chart वेदर जो होती है डे-to-day फिनॉमेना है और क्लाइमेट जो है एक average फिनॉमेना है घिक है दोरों में फरक है फिर आता है आपकी स्क्रीन पर सवाल नंबर 8 जिसमें जो पूच कुछा गया है कौन कौन से जो सब्स्टेंस की लिस्ट दी गई है जिनकी पी एच है लेस दन सेवन अब पहली बात तो इसमें आपको यह से सब्सक्राइब करती है तो एसेड़ है एपल जूस ऑफ्विसी बात है एसेड हम जानते हैं और लिक्विड इन कार बैटरी उसके नुदर तो यह पूछा गया था तो इसमें से सारे के सारे जो है वह एसेड है आप से यही सवाल पूछा गया था जिसमें आप से इसको पहचा के बीच में वेरी करती है इसमें आप देख सकते हैं एसेडिटी स्केल पर देखिए गैस्ट्रिक एसेड के अंदर एक ओटी पिए इतना स्टॉंग एसेड लेमन जूस और जूस टोमेटो जूस ब्लाक कॉफी यूरिन बिस्टिल वाटर डिस्टिल वाटर मतलब बिल्कुल यह चार्ट जो है आप अच्छे से पढ़ लेना आपको ध्यान रहना चाहिए कि किसकी पिएच कौन ज्यादा बेसिक है कौन ज्यादा एसेडिक है तो इससे आप पता लगा सकते हैं असान सवाल NCRT गव सवाल नंबर 9 आपके स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है जिसम थंडी जिगह पर रहता है वाइट कलर वाला इसके बारे में दो स्टेटमेंट दी गई है कि वह यह यह बहुत अच्छा स्विमर है और यह पानी के अंदर बहुत लॉंग दूएशन तक रह सकता है पहला स्टेटमेंट और दूसरा इसकी जो सेंस ऑफ स्मेल है यह दूर द स्मेल लगा सकते हो बट हमेशा आपको common sense नहीं लगानी है जो भी आपके questions बनाया जाते हैं उस में ऐसे statement डाले जाते हैं कि जो common sense में आप गलत कर सकते हैं गलत सोच सकते हैं इस सवाल में ऐसा नहीं है भी भी उनका शिकार होगा उसको बहुत दूर दूर तक स्मेल कर लेंगे उदर पहुंचते हैं तो एंजी आटी का सवाल था तो एंजी आटी में पूरा बताया गया है यह बालू है यह उसकी कौन-कौन सी इस सारी उसकी बतायी गई है कि इसकी एक ठिक लेयर होती है फैट की यह हीबर्नेशन करने चला जाता है सोच आता है मंस और इसकी स्पार्ण बहुत अच्छा स्विमर है इसकी स्किन के नीचे फर फर के नीचे बहुत बड़ी फैट है तो यह सारी की सारी चीजें जो है हमने इस सेट का आखरी सवाल आपके सामने है जो असिस्टेंट कमार्णें ने पूछा गया आपसे इसमें पूछा जा रहा है the speed of wind is measured by कौन सा instrument है जो speed को measure करता है हवा की गती को तो ये भी हमने NCRT से पूछा तो सवाल NCRT में पढ़ा था मतलब NCRT का question है सीधा-सीधा तो इसमें पूछा जा रहा है wind rose पता नहीं कैसे ओके बैरोमेटर तो आप पता लगा लोगे कि बैरोमेटर तो नहीं हो सकता pressure measure कर रहा है wind rose क्या है ये wind vane हो सकती है confuse करने के लिए तो अगर आपने NCRT series देखी है तो आप उसके बारे में जानते हैं इसका जवाब जो है इदर से इदर speed भी बताएगा देखो direction के लिए ये वाला लगा हुए arrow वो बता देगा किस तरफ से हवा आ रही है जिस तरफ से हवा चलेगी वो उसको देदेगा जो एनिमो मेंटर है उसके अंदर ऐसे गोल गोल बनाते है इसलिए बनाते है गोल गोल जिस भी direction से जितनी त PRT में पढ़ा था हम इसके बारे में जानते हैं तो ये जो थे आपके सवाल से ये set number 14 था इसमें हमने कुछ सवालों को solve किया I hope आपको सवाल करके बहुत मज़ा आया होगा और आपकी धेर सारी learning होई होगी so thank you so much पढ़ते रहें and best of luck for your preparation